नमस्कार दोस्तों, स्वागत करती हूँ आप सभी का EXAMACHIEVEMENT में। मैं करुणा class 10th के स्टूडेंट्स के लिए इस वीडियो में लेकर आई हूँ हिंदी सब्जेक्ट का जो चैप्टर है यशपाल लखनवी अंदाज़ पर एक गद्यांश, जिसको पढ़कर आपको नीचे प्रश्नों के उत्तर देने हैं। दोस्तों, जैसा कि आपका टर्म सेकंड बोर्ड एग्ज़ाम जल्दी ही होने वाला है, क्योंकि टर्म फर्स्ट का रिज़ल्ट आपका नेक्स्ट वीक में आ जाएगा और उसके बाद सेकंड टर्म की डेट शीट भी आपको जल्दी ही मिल जाएगी। तो दोस्तों, इसके चलते हम अपना रिवीजन स्टार्ट कर देते हैं। एक बार इस गद्यांश को पढ़ देते हैं और उसके प्रश्नों के उत्तर भी यहाँ पर आपको इस वीडियो में देखने मिलेंगे। शुरू करते हैं। ठाली बैठे कल्पना करते रहने की पुरानी आदत है। नवाब साहब की असुविधा और असंकोच के कारण का अनुमान करने लगे। संभव है नवाब साहब ने बिल्कुल अकेले यात्रा कर सकने के अनुमान में किफ़ायत के विचार से सेकंड क्लास की टिकट खरीद लिया हो और अब गवारा ना हो कि शहर का कोई सफ़ेद पोश उन्हें मझले दर्जे में सफ़र करता देखे। अकेले सफ़र का वक्त काटने के लिए ही खीरे खरीदे होंगे और अब किसी सफ़ेद पोश के सामने खीरा कैसे खाएं। हम कनखियों से नवाब साहब की ओर देख रहे थे। नवाब साहब कुछ देर गाड़ी की खिड़की से बाहर देखकर स्थिति पर गौर करते रहे। ओह, नवाब साहब ने सहसा हमें संबोधित किया। आदाब अर्ज जनाब, खीरे का शौक फरमाएंगे? तो फर्स्ट, सहसा नवाब साहब ने लेखक से क्या कहा और उनके इस कथन में आप उनके किस भाव का अनुभव करते हैं? तो ये था पूरा का पूरा इससे पहले गद्यांश और उस गद्यांश पे पहला प्रश्न। अब देख लेते हैं इस प्रश्न का आंसर। नवाब साहब ने लेखक को आदाब अर्ज कर खीरा खाने के लिए कहा। इस कथन से नवाब साहब की सराफत और तहजीब का पता चलता है। वे चीज़ें बांट कर खाने की आदत भी रखते हैं। अब आ जाते हैं सेकंड क्वेश्चन पे। गद्यांश में वर्णित लेखक के स्वभाव की विशेषता का उल्लेख कीजिए। उनके अनुसार नवाब साहब ने खीरे क्यों खरीदे होंगे? तो दोस्तों, इसका आंसर है लेखक एक कल्पनाशील व विचारवान व्यक्ति हैं। वे बिना विचार के कहानी लिखने में माहिर हैं। वह अनुमान लगाता है कि नवाब साहब खीरे खाने का शौक रखते हैं और अकेले सफ़र का वक्त कट जाए, इसी के लिए उन्होंने खीरे खरीदे होंगे। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर तीन पर। लेखक अपनी आदत के अनुसार नवाब साहब के विषय में क्या सोचने लगा? देख लेते हैं दोस्तों इसका आंसर।
खाली समय में लेखक को कल्पना करने की आदत थी। तरह तरह के नए नए विचार उनके मन में उत्पन्न होते रहते थे। वह नवाब साहब की असुविधा व संकोच के कारण का अनुमान लगाते हुए सोचता है कि किफ़ायत के विचार से सेकंड क्लास का टिकट नवाब साहब ने खरीदा होगा, मतलब बचत के इरादे से। सेकंड क्वेश्चन है यहाँ पर, लखनवी अंदाज पाठ के आधार पर बताइए कि लेखक ने यात्रा करने के लिए सेकंड क्लास का टिकट क्यों खरीदा। तो दोस्तों इसका आंसर होगा, लेखक ने सेकंड क्लास का टिकट इसलिए खरीदा होगा क्योंकि उन्हें ज़्यादा दूर नहीं जाना था। वह भीड़ से हटकर नई कहानी के बारे में सोचते हुए यात्रा करना चाहते थे। इसके अतिरिक्त उन्होंने सोचा कि वह प्राकृतिक दृश्यों का भी आनंद उठा लेंगे। क्वेश्चन नंबर तीन है आपका, नवाब साहब खीरे को बाहर फेंक कर गर्व से क्यों भर उठे? लखनवी अंदाज पाठ के आधार पर बताइए। तो दोस्तों इसका आंसर होगा, खीरे की फांकों को बाहर फेंकने के बाद नवाब साहब गर्व से भर उठे। उनके चेहरे पर संतुष्टि के मिश्रित भाव झलक रहे थे। मात्र सूंघने से ही तृप्ति का अनुभव कर खिड़की से बाहर खीरा फेंकना उनके रईसी खानदान को प्रदर्शित करता है। ऐसा करने से मानो कहना चाहते हों कि ये है रईसों का खानदानी तरीका। वे लेखक जैसे साधारण आदमी के सामने खीरा जैसा सस्ता फल खाने में भी संकोच करते हैं। इसमें उनकी खानदानी तहजीब, नफासत और नजाकत झलकती है। दोस्तों देखते हैं question number four. Question number four है आपका, लखनवी अंदाज पाठ के आधार पर बताइए कि लखनऊ के नवाबों और रईसों के बारे में लेखक की क्या धारणा थी। लेखक की धारणा जान लेते हैं दोस्तों। ये है आंसर, लखनऊ के नवाबों और रईसों के बारे में लेखक की धारणा व्यंग्यपूर्ण और नकारात्मक थी। लेखक को उनकी बनावटी जीवन शैली बिल्कुल भी पसंद नहीं थी। वह उनके दिखावे के खिलाफ था। संभाव्यता इसलिए ही उसने आरंभ से ही डिब्बे में बैठे हुए नवाब को नवाबी नस्ल का सफ़ेद पोश कहा था। क्वेश्चन नंबर फाइव, लखनवी अंदाज व्यंग किस सामाजिक वर्ग पर कटाक्ष करता है? आंसर फाइव, लखनवी अंदाज पाठ के माध्यम से लेखक ने यह बताने का प्रयास किया है, आज भी नवाबी लोग अपनी नवाबी छिन जाने पर झूठी शान तथा तौर तरीकों का ही दिखावा करते हैं और ऐसा करते समय वो ये भी नहीं सोचते कि उनमें इसमें उन्हें कोई लाभ नहीं मिलने वाला। जैसा कि पाठ में अपने दिखावे की प्रवृत्ति के कारण नवाब साहब को भूखा रहना पड़ा। वास्तव में यह व्यंग उस सामंती वर्ग पर कटाक्ष करता है जो अपनी झूठी शान बनाए रखने के लिए कृत्रिमता से युक्त जीवन जीते हैं। कृत्रिमता से मतलब होगा यहाँ पर नकली जीवन जीते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स, जो कि आपका लास्ट क्वेश्चन होने वाला है इस गद्यांश से, वो है दोस्तों, नवाब साहब खीरे खाने की तैयारी और इस्तेमाल से थक कर लेट गए। इस पंक्ति में निहित व्यंग को स्पष्ट कीजिए। तो इसका आंसर होगा, इस कथन के माध्यम से लेखक ने नवाबी जीवन की नजाकत पर गहरा व्यंग किया है। इस प्रकार के लोग यथार्थ से कोसों दूर रहकर बनावटी जीवन जीते हैं। छोटी-छोटी बातों पर नखरे दिखाना ही इनकी नज़रों में रईसपना होता है। अभावों में रहते हुए ये रईसी का दिखावा करते हैं और वास्तविकता को स्वीकार नहीं कर पाते। तो दोस्तों, इसी के साथ जो ये चैप्टर मैं लेकर आई थी यशपाल लखनवी अंदाज से एक गद्यांश और उसका solution, वो आपको समझ आया होगा। तो दोस्तों, इसी तरह की और वीडियो देखने के लिए बने रहें मेरे साथ EXAMACHIEVEMENT पे। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और अपने दोस्तों के साथ भी वीडियो को शेयर करें और लाइक करें।